नमस्कार, Capital TV में आपका स्वागत है। हिंदुस्तान ने अपने एक महानायक को खो दिया है। CDS Rawat साहब अब हमारे बीच नहीं है। पूरा देश शोक मना रहा है, लेकिन सबके मन में एक ही सवाल है कि यह दुर्घटना आखिर घटी क्यों, कैसे इतनी बड़ी चूक हो गई? क्या ये कोई हादसा है या फिर किसी की साजिश है? और इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मेजर general sp Sinha साहब हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले मुझे ये बताइए कि ये हादसा या साजिश ये किस हिसाब से ये हो सकता है, क्या-क्या इसके आसपास की थ्योरीज है, क्या-क्या कारण हो सकते हैं?
देखिए, इस तरह का जो एयर क्रैश होता है उसके मेरे अनुसार आठ कारण हो सकते हैं। कारण नंबर एक, pre flight checkup. Flight take off करने से पहले थॉरो इंस्पेक्शन होता है स्टाफ के द्वारा, जो मेंटेनेंस स्टाफ के द्वारा, तो उसमें तो कमी हो नहीं सकती है, क्योंकि वीवीआईपी का फ्लाइट है, कोई चूक नहीं।
इम्पॉसिबल, इसमें तो कोई चूक की सवाल ही नहीं है।
अब दूसरा पायलट एरर, पायलट एरर भी गुंजाइश नहीं है इसमें, क्योंकि जो पायलट था उसका हज़ार फ्लाइंग घंटे से ज़्यादा का अनुभव था। यदि 500-600 का भी हो तो भी ठीक चलता है, लेकिन वो तो ग्रुप कैप्टन था, वो तो उसका हज़ार से भी ज़्यादा फ्लाइंग आवर्स था, तो वो तो गलती कर ही नहीं सकता है।
और ऑब्वियसली जब CDS को कोई कैरी कर रहा हो, कोई इनएक्सपीरियंस आदमी तो होगा नहीं,
हाँ, करेक्ट। तीसरा टेक्निकल फेलियर, इस पे ज़्यादा मैं व्याख्या बाद में करूंगा। टेक्निकल। चौथा नेविगेशन एरर या विजिबिलिटी एरर या विजिबिलिटी प्रॉब्लम, ये भी रेलेवेंट है, इसको बाद में टच करूंगा। पांचवा क्लाउड इफेक्ट, बादल का इफेक्ट। छठा साबोटाज, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको भी मैं अभी डिटेल में कवर करूंगा। सातवां, जब उन्नीस सौ तिरानवे में army eastern army commander Jameel Mahmood का एयर क्रैश हुआ था, जिसमें उनकी मृत्यु हो गई थी, हुआ क्या था कि वो हा से टेक ऑफ किए थे, और हा से टेक ऑफ करने, हार एयर स्ट्रिप से, और टेक ऑफ करने के बाद उनका हेलीकॉप्टर किसी कारणवश वायर से टकरा गया, शॉर्ट सर्किट हुआ, एयर क्रैश हुआ। होता क्या है कि नॉर्थ ईस्ट में ये लोग लोकेशन जो जेई वगैरह हैं वो चेंज कर देते हैं, या जो कम्युनिकेशन वाले हैं सेना को बताते नहीं हैं, तो पायलट के पास तो इनपुट था नहीं। आकाश में एक पतला वायर को देखना ये संभव नहीं है, तो वो टच किया, शॉर्ट सर्किट किया, चले गए।
संभव नहीं है।
तो क्या है, वायर इफेक्ट था। छठा, ये वीवीआईपी जब ट्रैवल करता है तो पायलट सुरक्षा दृष्टिकोण से कुछ एक्स्ट्रा फ्यूल कैरी करता है, तो क्या एक्स्ट्रा फ्यूल कारण था, ओवरलोड हो गया था।
राइट।
सातवां कि ये ये आठ ये आठ पॉइंट मैंने बताया। अब हम आते हैं थ्योरी ऑफ प्रोबेबिलिटी को हटाते हटाते शॉर्ट लिस्ट करते हैं कि क्या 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 संभव है।
Pre flight checkup no problem, pilot error no problem.
No problem,
अब हम बाकी बिंदुओं पे आते हैं। फ्यूल एक्स्ट्रा भी नो प्रॉब्लम, क्योंकि जो वीवीआईपी ट्रैवल कर रहा है, जो पायलट ग्रुप कैप्टन है, वो तो इतना अनुभव है, वो ऐसी गलती नहीं कर सकता।
नहीं कर सकते, राइट।
और कितने दूर का डिस्टेंस था, हार्डली 30-40 किलोमीटर, और 15 किलोमीटर में 5-7 मिनट में तो लैंड कर रहे थे, तो वो तो फ्यूल का चक्कर ही नहीं है।
तीस चालीस किलोमीटर, राइट, लैंड करने वाले थे,
अब आते हैं वायर पे और साबोटाज पे। पहले मैं ये विजिबिलिटी का और टेक्निकल फेलियर का बात करता हूँ। टेक्निकल फेलियर पॉसिबिलिटी होती है, हाई लेवल ऑफ प्रोबेबिलिटी होती है कि टेक्निकल फेलियर हो सकता है, लेकिन मी 17 60 देशों में उड़ रहा है और मी 17 वीवीआईपी के लिए हिंदुस्तान में प्रधानमंत्री जी के लिए, राष्ट्रपति जी के लिए, रक्षा मंत्री जी के लिए ये ड्यूटी करता रहा है। वीवीआईपी में जो लोग सेलेक्ट होते हैं उनकी intelligence checkup, IB which reference या सब कुछ थॉरो चेकअप होता है, क्योंकि चांस नहीं ले सकते, कौन अपना वफादारी बेच दे पता नहीं। तो technical failure high degree of probability है। नेविगेशन और विजिबिलिटी, देखिए जो कुनूर में जो है उस हिल्स में वहाँ पहाड़ी इलाका है और जंगल भी है। होता क्या है कि जो वायुमंडल में जो ड्यूज़ हो, मतलब वाटर कंटेंट होते हैं, वो धूप निकल से भाप भाप के रूप में परिणित हो जाते हैं और क्लाउड फॉर्मेशन हो जाता है, और कभी-कभी अचानक होता है। हालांकि जब वो टेक ऑफ किए हैं सलूर से CDS साहब, तो वेदर क्लियरेंस था, वेदर क्लियरेंस था, क्योंकि उनकी कारकेट तो तैयार थी अल्टरनेट प्लान बी के लिए, लेकिन जब वेदर क्लियरेंस मिला तो वो टेक ऑफ करके टाइम बचाने के लिए।
क्लियरेंस था, ऑलराइट,
तो नेविगेशन विजिबिलिटी भी एक प्रॉब्लम हो सकती है। क्लाउड, मैंने बताया कि क्लाउड फॉर्मेशन अचानक हो जाता है, तो वेदर क्लियरेंस के बावजूद क्लाउड फॉर्मेशन हुआ, और जो अभी वीडियो हम देख रहे हैं कि अचानक वो क्लाउड में घुसा, उसके बाद उसका कोई वेयर अबाउट नहीं। साबोटाज, ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है। देखिए 2020 में ताइवान के मिलिट्री चीफ का एयर क्रैश हुआ था, और मैं जो ये बोल रहा हूँ ये मेरा अपना अजम्पशन है, प्रिजम्पशन है, गट फीलिंग है, मैं ठीक भी हो सकता हूँ, गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन जब कोर्ट ऑफ इंक्वायरी करेगी तो स्वाभाविक है कि नेट जाल बहुत बड़ा फैलाना चाहिए।
राइट,
आप स्ट्रेट वे किसी पॉसिबिलिटी को डिस्कार्ड कर देंगे तो आप गलत जाएंगे। और इस आठवां के साथ एक और बिंदु मैं ऐड करना चाहता हूँ, इंटरनेशनल रोल, दूसरे देशों का इसमें क्या हाथ हो सकता है, हो सकता है।
हाथ हो सकता है।
तो 2020 में ताइवान मिलिट्री चीफ, चीफ की हत्या हुई, उसमें ऐसा ही हुआ हादसा जैसा अभी हुआ है।
किसने करवाया था?
इंटेलिजेंस एजेंसीज या हमारा मेरा अपना सोच है कि इसमें चाइना का रोल था, क्योंकि ताइवान के मिलिट्री स्ट्रक्चर को कमज़ोर करना और ताइवान को पूरी तरह से अपने गिरफ्त में लेना, ये चाइना की स्ट्रैटेजी है।
कोई भी जो चाइना के खिलाफ मुंह ज़्यादा खोलता है, चीन उसको अपने रास्ता से हटा देता है।
ये उसकी तो स्टेटेड पॉलिसी है, राइट,
स्टेटेड पॉलिसी है। अब क्या होता है कि एयरक्राफ्ट में होता है navigation system, command and control system, बाकी कम्युनिकेशन सिस्टम, एटीसी के साथ कम्युनिकेशन सिस्टम, ये सब होते हैं। फिर एसओएस भेजने के लिए जो सिस्टम है वो होता है, फिर ब्लैक बॉक्स होता है, ये सब सिस्टम होते हैं। लेकिन ऐसा क्यों हुआ कि पायलट ने, जो ग्रुप कैप्टन था, जब डिसेंड कर रहा था, लास्ट उसका मैसेज है आई एम डिसेंडिंग, मैं नीचे आ रहा हूं, उसके बाद कोई मैसेज नहीं। यदि कोई सीरियस परिस्थिति उभर के आ रही थी, उसने एसओएस कॉल तो देना था, सेव our soul, नहीं दिया, नहीं दिया।
बिल्कुल।
इसका मतलब ही वॉज हेल्पलेस। हेल्पलेस मतलब वो, वो लाचार था। लाचार था मतलब कि उसका communication system, navigation system, command control system, communication ATC सब फेल हो चुका था,
मतलब आप ये कह रहे हैं कि लास्ट मैसेज उनका ये था कि आई एम डिसेंडिंग, मैं नीचे जा रहा हूं, राइट, और उसके बाद से अचानक सारा कम्युनिकेशन ठप हो गया, no SOS, no mayday mayday call, nothing, कोई बातचीत नहीं, और अचानक से ये बुरी खबर आ गई।
क्योंकि पांच मिनट का फ्लाइट बचा था। ठप गया, नथिंग। हाँ, तो ये कन्वर्सेशन लास्ट, ये कन्वर्सेशन एटीसी के साथ यही था, क्योंकि पाँच सात मिनट का फ्लाइट बचा था। तो उन्होंने कहा आई एम डिसेंडिंग, मतलब नाउ मैं अपने डाउनवर्ड जर्नी शुरू कर रहा हूँ। उसके बाद कुछ नहीं। ऐसा कैसे हो सकता है कि ग्रुप कैप्टन एकदम साइलेंस मोड में चला जाए?
तो ये किस परिस्थिति में ऐसा हो सकता है कि वो बिल्कुल लाचार हो जाए?
मैम मैं बताता हूँ, जब साइबर अटैक होता है तो साइबर अटैक से बहुत दूर से बैठे बैठे भी आप किसी भी इक्विपमेंट का जैम कर सकते हैं, कम्युनिकेशन सिस्टम उसको इनर्ट कर सकते हैं, पैसिव कर सकते हैं, पूरा विफल कर सकते हैं। यही हुआ होगा।
माय गॉड,
तो साइबर अटैक के द्वारा उस हेलीकॉप्टर का सब communication system, command control system, ATC communication system सब खत्म कर दिया गया।
मतलब तो ये तो एक बड़ा सबोटाज हो सकता है,
और इसीलिए, इसीलिए यही तो बता रहा हूं, इसीलिए जब वो बादल में घुसा तो ग्रुप कैप्टन को न दिशा का ज्ञान है, न कहाँ जा रहा है पता नहीं, एटीसी को नहीं बता पा रहा है, सारा कंट्रोल चला गया।
सारा कंट्रोल यहां से चला गया।
आप समझिए कि आप कार में बैठे हैं और आपका ब्रेक फेल हो जाए, क्या होगा? आप तो किसी भी बिल्डिंग में, डिवाइडर में कहीं ठोक देंगे, किसी आने वाली गाड़ी में ठोक देंगे, आपके पास कंट्रोल ही कुछ नहीं है। You have no control over vehicle. Group captain had no control over helicopter, पूरा कंट्रोल खत्म। तो जाके जो अनुमान लगाया जा रहा है कि एक ज्योग्राफिकल हिल में, फीचर में, हिल में टकराया, क्रैश हुआ, आग लगी और ये हो गया। तो साइबर अटैक चीन के द्वारा को रूल रूल आउट नहीं किया जा सकता है। तो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी को इस चीज़ को बहुत सीरियसली लेना पड़ेगा। अब मैं क्यों चीन के इस विचारधारा पे हम
ये ये सवाल है भाई, चीन चीन क्यों क्यों करना चाह रहा था?
चीन क्यों क्यों चीन, मैं बताता हूँ। अब मैं देखिए, जब वकील वकालत करता है तो सर्कमस्टांशियल एविडेंस कोट करता है।
राइट।
मैं उस मुद्दे पे आता हूँ। ब्रह्म चेलारी एक हैं अपने जर्नलिस्ट, हिंदुस्तान के लेवल के जाने हुए माने हैं,
ब्रह्म चलने साहब बहुत, और चाइना एक्सपर्ट भी है वो, राइट।
चाइना एक्सपर्ट भी है। उन्होंने ट्वीट किया कि General Rawat का जो ये जो क्रैश हुआ है वो क्रैश है सिमिलर जैसा हुआ था ताइवान के मिलिट्री चीफ के साथ। उन्होंने सिर्फ ये कहा, लेकिन इशारों इशारों में उन्होंने बहुत बात कह दी कि जैसा ताइवान मिलिट्री चीफ के साथ हुआ है वही वारदात यहाँ हुई है।
ओ माय गॉड।
इशारों इशारों में तो बात कह दी कि इसके पीछे कौन हो सकता है। अब चीन को पेट में दर्द हुआ। चीन ने कहा, देखिए एक नॉर्मल जर्नलिस्ट, ठीक है हमारे हिंदुस्तान के लिए बहुत बड़े जर्नलिस्ट हैं, बट ग्लोबल टाइम्स के लिए और पीएलए के लिए उनकी हैसियत कोई बहुत ज़्यादा तो है नहीं। चीन के ग्लोबल टाइम्स ने तुरंत रिएक्ट किया। उनका ट्वीट दिखाते हुए कोर्ट चीन कहता है कि आपको हो सकता है कि अमेरिका के सीआईए ने किया हो, क्योंकि वो अमेरिका नहीं चाहता है कि एस फोर हंड्रेड हिंदुस्तान रूस से खरीदे। ये एस फोर हंड्रेड का तो बातचीत रूस के साथ दो तीन साल से चल रहा है, अभी क्यों? इसका मतलब है, देखिए आप यदि ह्यूमन साइकोलॉजी का विश्लेषण करेंगे तो चोर की दाढ़ी में तिनका, जो गलत काम करता है वो हमेशा सोचता है पकड़ा ना जाए, पकड़ा ना जाए। तो डाइवर्सनरी टैक्टिक्स करके जो तीर उस पर आ सकता है उसको डाइवर्ट कर दिया उसने अमेरिका की तरफ।
जबकि ये बात बिल्कुल ही इलॉजिकल है। अमेरिका की सरकार तो एस फोर हंड्रेड हिंदुस्तान को मिले, उसके कानून के मुताबिक बहुत सारे रिपरकशंस है उसके, वो सारे रिपरकशंस को उसने मना कर दिया कि नहीं कोई हम इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लेंगे इंडिया के ऊपर।
कैटसा लगा सकता था, कैटसा नहीं लगाया क्योंकि वो जानता है उसका हित कहाँ है।
बिल्कुल
तो सवाल ये है कि क्या अमेरिका इस स्थिति में हिंदुस्तान के साथ बैर भाव लेने की स्थिति में है?
बिल्कुल नहीं है।
तो ऐसी तो गलती नहीं करेगा। पेंटागन में लोग इतने बेवकूफ़ नहीं बैठे हैं। तो इसका मतलब जिस तरह से चीन रिएक्ट किया है उससे ये साफ साबित हो रहा है कि गिल्ट कॉन्शियस है, वो अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है कि इसके पहले कि मुझ पर अटैक आए डाइवर्ट करो या अटैक की इसकी धारा बदल दो।
डाइवर्ट करो,
दूसरा चीज़। तीसरा चीज़ ये है कि क्यों General Rawat को टारगेट किया गया। देखिए हिंदुस्तान की जो पुरानी पॉलिटिकल सिस्टम थी, पार्टियां थी पावर में जो थी, मैं उनको दोषी ठहराता हूं चीन और पाकिस्तान की आदत खराब करने के कारण।
वो कैसे?
बताता हूं, पहले पाकिस्तान पे बात करते हैं फिर चीन पे बात करते हैं। जब एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा, जब कसाब यहाँ आया, एक सौ सड़सठ लोगों की हत्या होगी, तो उस समय के एयर चीफ कांग्रेस सरकार के पास गए और उन्होंने कहा कि मैं सर्जिकल स्ट्राइक के लिए तैयार हूँ, मुझे अनुमति दी जाए, मैं सबक सिखाने के लिए तैयार हूँ पाकिस्तान को। सरकार ने अनुमति नहीं दी।
कुछ नहीं किया, वो फाइल दब गई, रिक्वेस्ट दब गई। जब दिल्ली से कमांडोज बॉम्बे दो घंटे में पहुंच सकते थे, एक्चुअली एक घंटा चालीस मिनट में, आठ घंटा क्यों लगा कमांडो को बॉम्बे पहुंचने में?
वो होम मिनिस्टर ड्रेस चेंज कर रहे थे।
तो इसका मतलब है कि सत्ताईस एयरफोर्स ऑफिसर पाकिस्तान के कस्टडी में हैं। सेवेंटी वन वार में हमने तिरानवे हज़ार क्यों लौटा दिया बिना नेगोशिएट किए हुए? इसका मतलब पाकिस्तान जानता था कि हिंदुस्तान एक पैसिव स्टेट है, ये पंगा नहीं लेगा, मुस्लिम वोट के कारण यहाँ सब जो मर्जी करो, ये खाली बोलेंगे हम निंदा करते हैं और कहानी वहीं ख़त्म हो जाएगी।
ये बात आपने सही कहा, क्योंकि क्योंकि मनमोहन सिंह के बारे में ओबामा साहब ने अपनी किताब में साफ साफ लिखा कि उन्होंने जब पूछा कि why didn't you retaliate, Pakistan के खिलाफ आपने एक्शन क्यों नहीं लिया, तो मनमोहन सिंह साहब ने बताया ओबामा को कि अगर हम पाकिस्तान के खिलाफ कोई एक्शन लेते तो मुस्लिम समुदाय में गलत मैसेज चला गया होता।
तो इसके लिए इसका मतलब है देश प्रमुख है कि मुस्लिम समुदाय प्रमुख है, वो प्रमुख है, हाँ।
वोट प्रमुख है, वोट प्रमुख है।
तो ये तो हो गया पाकिस्तान के परिप्रेक्ष्य में। अब आते हैं चीन के परिप्रेक्ष्य में। जब हिंदुस्तान का उस समय का रक्षा मंत्री mister Antony floor of the house Lok Sabha में कहते हैं, उनसे पूछा गया कि आपने इंफ्रास्ट्रक्चर क्यों नहीं डेवलप किया?
बॉर्डर्स पे, चाइनीज बॉर्डर के किनारे किनारे, हाँ,
जॉर्ज फर्नांडिस ने इसकी कल्पना की थी और क्यों नहीं किया? सेवेंटी थ्री स्ट्रेटेजिक रोड्स बनने थे, क्यों नहीं किया? तो उन्होंने कहा कि ये हमारी ये बहुत सोची समझी रणनीति थी, यदि हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे और चीन हमारे क्षेत्र में आ गया तो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को इस्तेमाल करेगा। आप समझ सकते हो देश का रक्षा मंत्री की ये सोच, वो रक्षा मंत्री है जिसको रक्षा के बारे में क ख ग नहीं पता है मेरे अनुसार, वो ये बोल रहा है और लोकसभा में बोल रहा है, कोई हियर से नहीं है, इट्स ऑन रिकॉर्ड, मैं आपको वीडियो भेज सकता हूं, मेरे पास पड़ा हुआ है। तो सवाल ये है, दूसरे उसके बाद तो चीन को सह कितनी बार हुआ कि एक एक बैटल में जनरल सगत सिंह जो आर्मी कमांडर थे ईस्टर्न कमांड में, कोर कमांडर, उनको कहा गया withdraw from a particular area, उन्होंने मना कर दिया, ऑन माय डेथ बेड नहीं विड्रॉ करूंगा। इतना दबाव आया, राजीव गांधी का दबाव आया, बहुत लोग का दबाव आया, मैं नाम लेना नहीं चाहता हूं क्योंकि सेना के कुछ लोग हैं तो मैं नहीं नाम लूंगा, लेकिन दबाव आया,
क्या आप फॉरवर्ड पोस्ट से पीछे आइए,
पीछे आ जाइए। उन्होंने मना कर दिया, नहीं नहीं पीछे आऊंगा, ऑन माय डेथ बेड. जब डिव कमांडर बोला कि सर शुड आई विड्रॉ, बोला on my death bed, nothing, stay put. तो सवाल यह है कि जिस चीन को खुश करने के लिए कांग्रेस सरकार एकदम घुटने पे रहती थी, घुटने टेक देती थी, उसके चीन के साथ क्या क्या चीन को तो ओवर कॉन्फिडेंस था, ये सरकार कुछ नहीं करेगी।
2008 में एमओयू साइन करती है कांग्रेस, राहुल गांधी और सोनिया पीछे, एकदम प्रेसिडेंट जी वाइस प्रेसिडेंट थे और राहुल गांधी था उस समय, और सोनिया पीछे खड़ी है और साइन हुआ है।
राहुल गांधी और, और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना,
आज तक पब्लिक डोमेन में ये टेक्स्ट आया कि उस एमओयू का कंटेंट क्या है? नहीं आया। क्या साइन हुआ? और ये एमओयू साइन होने के तुरंत बाद एक डेढ़ महीने के अंदर छब्बीस इलेवन हुआ, छब्बीस ग्यारह हुआ। इसका मतलब अब मैं बताता हूँ स्ट्रेटजी कैसे अनफोल्ड हो रही है। पाकिस्तान जानता था कि हम अटैक करेंगे बॉम्बे में तो हिंदुस्तान की सरकार अटैक कर सकती है, तो चीन को पकड़ा कि हमें प्रोटेक्शन दो, हम ये करने जा रहे हैं। चीन को तो पक्का पता होगा कि बॉम्बे में ये होने वाला है।
राइट।
तो चीन ने क्या किया, एमओयू साइन कर लिया कांग्रेस के साथ। एमओयू साइन हो गया, शटअप कॉल दे दिया होगा, कुछ नहीं करोगे। इसीलिए जब एयर चीफ गया तो उसको परमिशन नहीं दी गई सर्जिकल स्ट्राइक के लिए, एयर स्ट्राइक के लिए। तो आप देख रहे हैं कि चीन और पाकिस्तान की आदत खराब वाने, खराब करने वाला डिस्क्रेडिट पूरा कांग्रेस सरकार को जाता है। और कांग्रेस तो पाकिस्तान इसी मूड में, चीफ चाइना और पाकिस्तान इसी मूड में थे, कुछ नहीं होगा। लेकिन मोदी सरकार आने के बाद और CDS General Rawat के CDS के बनने के बाद ये टाइटेनिक शिफ्ट आया है, सब कुछ में पूर्ण परिवर्तन आया।
क्या क्या परिवर्तन इस तरह से General Rawat की वजह से हुआ, मोदी सरकार की वजह से ये जो पैराडाइम शिफ्ट है स्ट्रेटेजिक थिंकिंग में, पॉलिसी में, वो क्या बदलाव थे?
पहले था कि अब कल पठानिया मिशेल सेक्टर में पाकिस्तान के आतंकियों पे फायर करने के लिए उनको जेल भेज दिया गया। यह है कांग्रेस सरकार की योगदान। पाकिस्तान के बुलेट्स को जवाब देने के लिए एमओडी मिनिस्टर ऑफ डिफेंस का परमिशन चाहिए होता था। टैक्टिकल फ्रीडम जीरो टू
कि बॉर्डर पे वहां से गोलीबारी हो रही है तो हमको वापस जवाबी कार्रवाई करनी है,
दिल्ली से परमिशन चाहिए, एमओडी से क्लियरेंस चाहिए, और नहीं क्लियरेंस दी है तो कल पठानिया की तरह जेल जाइएगा।
ओ my God, मतलब ये दिल्ली से आएगा, ये पॉलिटिकल डिसीजन होगा कि भाई हमें वहां जवाब देना है या नहीं देना है।
यस, एमओडी से आएगा, नहीं देना है। हाँ, ये तो खेल था। तो इन लोग की तो आदत ये थी। तो दो चीज हुआ, पॉलिटिकल लीडरशिप की इच्छा शक्ति में पूर्ण परिवर्तन हुआ, जिसका उदाहरण है surgical strike, Balakot air strike. तो पाकिस्तान में चाइना को मैसेज गया कि अब नया हिंदुस्तान जन्म ले चुका है। उसके बाद देखिए, सेना हमेशा सक्षम रही है, सेना फैंटम में सेना है, लेकिन मालिक जब जब मालिक ही नहीं कहेगा, अपने राजा नहीं कहेगा सेनापति को कि ये कर दो, तो सेनापति क्या करेगा? ये तो प्रजातंत्र है।
सही बात है।
तो लेकिन General Rawat ने ऑपरेशनल टीथ में और शार्पनेस कैसे लाया, उस पर मैं अभी व्याख्या करूंगा। पहला चीज, integrated battle group concept. Integrated IBG concept जो है वो बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। देखिए, आर्मी में अलग अलग ब्रांचेज हैं, लेकिन जब आर्मी फाइट करती है तो अलग अलग ब्रांचेज अपना अलग अलग टाइम पे, मतलब as per battle plan, operation plan वो सपोर्ट करते हैं। बट आईबीजी में जब सब कंपोनेंट्स एक साथ हो जाए तो इंटीग्रेशन सिनर्जी होती है, इकट्ठा शक्ति का समाधान होता है, संभोग जो मिलते हैं उसमें, तो उससे तो फर्क पड़ता है।
एक साथ हो जाए, राइट, राइट,
तो आईबीजी कॉन्सेप्ट का two and half front war scenario, लोगों ने General Rawat को बोला कि आप टू फ्रंट वॉर सिनेरियो के लिए तैयार हैं, तो मुस्कुरा के उन्होंने कहा why two front, two and half front. और हाफ फ्रंट कौन? वो जो जो जयचंद और ट्रेटर्स यहाँ रह रहे हैं उसके लिए।
इंटरनल थ्रेट्स, राइट,
तीसरा थिएटर कमांड। थिएटर कमांड क्या कॉन्सेप्ट है? थिएटर कमांड का कॉन्सेप्ट है कि जितने एसेट्स हैं आर्मी, एयरफोर्स के, नेवी, वो एक कमांडर को रिपोर्ट करें, पूरा एसेट उनके डिस्पोजल में, ताकि सिनर्जी हो, बेटर कोऑर्डिनेशन हो और ऑपरेशनल बाइट और टीथ में शार्पनेस आए।
रिपोर्ट करेंगे,
अदरवाइज होता क्या है कि आप पीस टाइम में आप इधर रास्ता में आप उधर कर रहे हो, लास्ट मिनट कोऑर्डिनेशन में थोड़ी सी दिक्कत होती है, टाइम लगता है।
दिक्कत होती है, राइट, हाँ,
मैं आपसे डेली बात करूं तो मेरा अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा बेटर होगा, या मैं छः महीने में आपसे एक बार बात करूं तो मेरा अंडरस्टैंडिंग आपसे बेटर होगा।
और डेली बात करने पे जो बेहतर होगा वो।
तो ये जो कॉन्सेप्ट उन्होंने लाया उसको अभी ट्रांसलेट तो नहीं कर पाए, उसके पहले बेचारे चले गए। तो ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है थिएटर कमांड का, सब रिसोर्सेज एक कमांडर, सेनापति एक होता है। हम लोग को चौदह प्रिंसिपल ऑफ वॉर सिखाया गया है आर्मी में, और एक प्रिंसिपल ऑफ वॉर क्या है? Unity of command. दो कमांडर नहीं हो सकते, दो बॉसेस होंगे तो कॉन्फ्लिक्ट होगा, बॉस एक होना चाहिए।
कॉन्फ्लिक्ट होगा,
तो यू जब थिएटर कमांड उसी यूनिटी ऑफ कमांड का एक स्वरूप है, देखने का नज़रिया है, और वो बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी जी ने खुद कहा modernisation of army, armed forces as a CDS उन्होंने किया। इंडिजनाइजेशन, आत्मनिर्भर की तरफ उन्होंने बहुत जोर दिया General Rawat ने। आपको पता ही है, आप तो मीडिया में हैं, इंपोर्ट के लिए 101 आइटम्स का निगेटिव लिस्ट, फिर उसमें 59 और ऐड हुआ।
राइट, यस,
अब अब देखिए, हम लोग विश्व के सबसे बड़े इंपोर्टर थे इक्विपमेंट में, और हम तेजास अब अब ब्रह्मोस एक्सपोर्ट करने के
स्थिति में आ गए,
इस आ गए हैं। तो इसका मतलब है कि पूरा परिवर्तन आया है। देखिए, यदि किसी भी प्रोक्योरमेंट में मिलिट्री इक्विपमेंट अवेलेबल करने में फौज में दो ऑप्शन है, मेक और बाई। लोग मेक का ऑप्शन नहीं चूज करते थे यहाँ, क्यों? क्योंकि बाई में मलाई थी, तो मलाई ऑप्शन चूज करते थे।
मलाई थी,
लेकिन मोदी सरकार ने उसको त्याग दिया और अब रिजल्ट आपके सामने है। अब आते हैं कि CDS General Rawat का तीन चार बिंदुओं में टिप्पणी करूंगा क्यों योगदान अनोखा है। पहला, उनका एटीट्यूड टुवर्ड्स एनिमी। पहले हिंदुस्तान में मेरा ख्याल है कि सेना को उतनी फ्रीडम नहीं थी बोलने के लिए, चीफ्स को भी नहीं। General Rawat ने टाइम टू टाइम बहुत साफ शब्दों में बात करना शुरू किया, और सरकार की अनुमति से ऑफ कोर्स। उन्होंने क्या कहा कि चाइना हमारा दुश्मन नंबर वन है, चाइना बायोलॉजिकल वॉरफेयर भविष्य में कर सकता है। चाइना यदि हमारी तरफ कुदृष्टि करेगा तो उसको उसी भाषा में हम जवाब देंगे।
जवाब देंगे।
सठम साठम समाचरित टिट फॉर टैट जैसे को तैसा। चीन को ये संदेश पचा नहीं, पाकिस्तान को ये अच्छा नहीं लगा। तो दुश्मनों के मैसेज। उसके बाद इंटरनल सिचुएशन की हम बात करें तो सीआई ऑप्स, General Rawat 10 साल सीआई ऑप्स में रहे और एक्सपर्ट माने जाते हैं। उनका परफॉर्मेंस देखिए, operation all out in J and K, जब 370 हटने वाला था तो आ, मैं नाम नहीं लूँगा, but CDS general Rawat को कंसल्ट किया गया कि स्थिति बिगड़ी तो संभाल लोगे? उन्होंने कहा हाँ, पूर्ण तरह से, आप बेहिचक आगे बढ़िए। उसके बाद जो महबूबा कहती थी कि कोई कंधा नहीं देने वाला नहीं तिरंगा के लिए, कहाँ गई हुआ, क्या हुआ थ्रेट्स का?
और ये सिर्फ और सिर्फ General Rawat की वजह से।
देखिए, जब आपका सेनापति स्ट्रांग हो और राजा को आश्वासन दे, आप गो हेड, तो राजा बड़े कॉन्फिडेंस के साथ लड़ता है। फिर वही General Rawat का योगदान रहा है। तो नॉर्थ ईस्ट में, जे एंड के में, नॉर्थ ईस्ट में एक एग्जाम्पल देना तो हम 2015 में 18 सोल्जर को U N L L F W ने आतंकियों ने मारा।
मारा था।
उस समय General Rawat G O C three corps थे, दीमापुर कोर, उसके नीचे ये काम था। उन्होंने क्रॉस बॉर्डर म्यांमार में किया और उनके डंप को बर्बाद करके, ध्वस्त करके, कितने मतलब हंड्रेड्स में लोगों को, आतंकियों को मार के वापस आए।
म्यांमार में घुस के,
ये उनका 2016 का प्लानिंग उनके अध्यक्षता में हुई। फिर उन्होंने कितने आर्टिकल्स लिखे आर्टिकल्स लिखे हैं। तो ये जो integration of cyber warfare, information technology, artificial intelligence और डिफरेंट वेपन सिस्टम का इंटीग्रेशन और कोऑर्डिनेशन बेटर रिजल्ट्स के लिए ऑपरेशनल फील्ड में, ये भी उनका सिद्धांत। लद्दाख में हमने देखिए क्या क्या डिप्लॉय कर दिया।
सही बात है,
टैंक डिप्लॉय होगा कोई सोचा था, कर दिया।
इम्पॉसिबल था। और वो भी ऐसे ऐसी जगहों पे जहाँ पे चीन को भी समझ में नहीं आता भाई वहाँ पे टैंक पहुँचा कैसे।
अब एक और चीज़, इंफ्रास्ट्रक्चर तो कांग्रेस टाइम में हुआ नहीं, मोदी जी के आने के बाद इनको कंसल्ट किया होगा, तो इनको तो सब पता है भाई, आदमी ओवरनाइट तो जनरल बनता नहीं है। सेकेंड लेफ्टिनेंट से लेकर जर्नी बड़ी लंबी जर्नी है।
सही बात है,
उनको पता था कि प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम है कि डेलीगेशन फाइनेंशियल पावर्स जो डीजी बीआरओ के हैं, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के, वो एडिक्वेट नहीं है। दिल्ली से परमिशन चाहिए होता होगा, और यहाँ परमिशन फाइल आठ आठ महीने, एक एक मंथ, डेढ़ साल, दो साल पड़ी रहती थी।
वो एमओडी में पड़ा हुआ है।
फिर वही मलाई कल्चर, फिर मलाई कल्चर, अगला आएगा नहीं तो हम फाइल क्लियर नहीं करेंगे।
हाँ,
फाइनेंशियल पावर्स मोदी सरकार ने पहला चीज़ बजट बढ़ाया, दूसरा चीज़ डीजी बीआरओ का फाइनेंशियल पावर्स कई गुना बढ़ा दिया। उसका रिजल्ट हमको देखने के लिए है कि मेरा ख्याल है 73 में से काफ़ी बन गए होंगे, चार पाँच बचे होंगे तो ये ये फर्क आया है।
69 तक हो चुके हैं।
ये सब किसने किया? General Rawat ने। दूसरा बात है कि जो रैपो होता है बिटवीन द एग्जीक्यूटिव हेड और सेनापति, सेना का हेड, वो यदि तालमेल और म्यूचुअल विश्वास हो तो नतीजा देश के लिए बहुत अच्छा होता है। लेकिन दोनों एक दूसरे को शंका की दृष्टि से देखें तो राष्ट्र हित में कभी काम नहीं होगा। तो जो विश्वास पैदा किया General Rawat ने टॉप एग्जीक्यूटिव के साथ, वो बहुत अनोखी बात है। देखिए, मैं ये कहना चाहता हूँ कि अब हम आते हैं कि General Rawat कैसे, अब उनके अवार्ड्स पे कुछ मैं बोलना चाहता हूँ। I C three five four seven M, ये आई सी मतलब Indian commission, general Bipin Laxman Rawat एक ऑफिसर और एक जेंटलमैन थे। I am हम लोग को सिखाया जाता है be an officer and gentleman. Awards की बात करें तो P V S M, U Y S M, A V S M, Y S M, S M, V S M. और जब वो कांगो में यूनाइटेड नेशंस में थे तो फोर्स कमांडर ने दो बार उनको कमेंडेशन कार्ड दिया। वुंड मेडल, सामान्य सेवा medal, special service medal, medal of Parakram medal, सैन्य सेवा medal, high altitude service medal, विदेश सेवा medal, thirty years long service medal, twenty years long service medal, nine years long service medal, ये सब चीज़ है। उसके बाद उन्होंने वो छब्बीसवां चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे हिंदुस्तान आर्मी के। वो थर्ड गुरखा अफसर थे गुरखा पलटन के जो आर्मी चीफ बने।
आर्मी चीफ बने,
पहले फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ, उसके बाद दलबीर सिंह सुहाग और उसके बाद अपना General Rawat. तीसरा एक और बात, इनके खून में है सेना में सर्विस करना। इनके पिताजी deputy chief of army staff थे General Rawat, आईएमए के कमांडेंट थे और deputy chief army army headquarters में थे। तो जिनका ये कमीशन के बाद ये 16 दिसंबर 1978 को इन्होंने कमीशन लिया और 511 गुरखास मतलब फिफ्थ बटालियन तो 11 गुरखास, 511 कहते हैं मतलब fifth stroke eleven, fifth battalion of 11 Gurkhas.
11 Gurkha.
यही यही बटालियन उनके पिताजी ने कमांड किया था। अब बेटे का गौरव सोचिए कि जिस बटालियन को पिता ने कमांड किया उसी बटालियन को जब वो कमांडिंग ऑफिसर के कुर्सी में बैठे होंगे तो उनका कितना उल्लास हो रहा होगा, क्या क्या ग्रेट फीलिंग हो रहा कि वाह। ऐसे छोटा चाइल्ड कभी कभी उनके पिता के ऑफिस में आते होंगे, देखते होंगे पिता बैठे हुए हैं और हुक्म दे रहे हैं, उस कुर्सी में एक दिन बैठ गए खुद वो, और पिता तो लेफ्टिनेंट जनरल घर गए, ये चीफ बने और CDS बने। अब हम आते हैं कि ये फर्स्ट जनवरी 2020 को Chief of Defence Staff बने। 31 दिसंबर 2019 को घोषणा हो गई थी और फर्स्ट को 30 को घोषणा हो गई थी और ये फर्स्ट जनवरी को बन गए। इन्होंने इनकी पत्नी का भी योगदान बहुत अनोखा रहा है, मधुलिका जी का। देखिए, सेना में बहुत बहुत फ्रैंकली कहता हूँ, पत्नी एक पिलर की तरह है।
यदि वो आपको नारी शक्ति प्रयोग करके आपका मनोबल बढ़ाती रहती है तो हस्बैंड तो कुछ भी कर सकता है, पहाड़ को भी तोड़ सकता है सेना में। तो इनकी अचीवमेंट के पीछे, जैसे लोग कहते हैं, behind every successful soldier there is a lady and the lady is wife, not any other lady. तो वो मधुलिका जी का योगदान है।
योगदान रहा है।
उन्होंने आवा के प्रेसिडेंट रही हैं और बहुत ही कल्याणकारी कदम उठाए हैं उन्होंने सेना के लिए। आज जो आप लंच ब्रेक में देखते हैं कि जो लंच पैकेट आता है जवानों के लिए, वो सब इनका डिटेल प्लानिंग है, क्वालिटी ऑफ फूड इंप्रूव कराने इनको डिटेल प्लानिंग जाता है। तो ओवरऑल मैं ये कहना चाहता हूँ, एक और बिंदु में मैं टिप्पणी करना चाहता हूँ कि जब पूरा देश गम के सागर में डूब रहा है, सबके आंसू रुक नहीं रहे हैं, कुछ इस देश में टपका के लोग हैं।
ये तो आपने पूरा उनका डिटेल ये किया। अब ये सवाल वापस हम उस पे आते हैं कि चीन की मंशा क्या है, वो क्यों इस तरह के सबोटाज को अंजाम देना चाहता है और क्या हासिल करना चाह रहा था।
देखिए, चीन की मंशा बहुत साफ है। माओ के ज़माने से उनका कॉन्सेप्ट है जोंगुआ, चाइनीज शब्द है जोंगुआ। जोंगुआ का मतलब है कि चीन विश्व का सबसे शक्तिशाली पावर बने, वो अमेरिका को भी हटा दे। उस परिप्रेक्ष्य में चीन समझता है कि जितना भौगोलिक क्षेत्र लोगों का लोगे उतना तुम्हारा एम्पायर बढ़ेगा। ये जोंगुआ का एक कंपोनेंट है। इसी परिप्रेक्ष्य में चीन सोचता है कि जहां जहां से उसको चैलेंज आएगा, चुनौती आएगा, उसको ख़त्म करो, हटाओ रास्ते से। तो ये जो सफ़र है जोंगुआ के अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव पे पहुंचने के लिए, उस बीच के सफ़र में जो कोई भी चुनौती देगा उसको हटा दो।
तो इसका मतलब General Rawat जो है एक बहुत बड़ी चुनौती बन के खड़े हुए थे कि क्यों, क्योंकि लद्दाख में उसको क्या कहते हैं, दांत खट्टे कर देना,
एकदम। अब लद्दाख में देखिए, पहली बार चीन का जो है, चीन ने अपने स्ट्रक्चर के पीले ने अपने हाथ से जो स्ट्रक्चर बनाया था उसको तोड़ा है, पहली बार विड्रॉ किया है। चीन के इतिहास में कभी चीन ने कभी विड्रॉ नहीं किया, तो चीन को तो पचा नहीं, ये तो इंसल्ट हुआ है। प्रेसिडेंट जी इंटरनली बहुत थ्रेटन फील कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से गलवान में चीन के पीले ट्रुप्स की मौत हुई है, वो तो बोलते हैं कि पहले तो बोले कि कोई मरा ही नहीं, फिर बोलते हैं पाँच सात मरा। जब 57 हेलीकॉप्टर्स टू एंड फ्रो गए हैं तो 57 इंटू टू कैलकुलेट कीजिए, 112, 113, 57 इंटू थ्री कैजुअलिटी यदि एडमिट होता है तो एक सौ सत्तावन, एक सौ अंठावन, और वो तो पाँच सात मानने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि वो तो प्रोपेगेंडा में बिलीव करता है।
राइट,
तो प्रेसिडेंट जी जानता था कि ये शक्ति के पीछे व्यक्ति कौन है, वो व्यक्ति है General Rawat, इसलिए हटाओ इसको
और इसलिए उसको एलिमिनेट करने की। तो क्या ये जो जांच होगी इसमें इस एलिमेंट को खंगाला जाना चाहिए?
एकदम। देखिए, सेना में लोग बहुत परिपक्व हैं, बुद्धिमान हैं, आप उनको क्रेडिट आपको देना चाहिए। लेकिन मैं श्योर हूं कि कोर्ट ऑफ इंक्वायरी ये साबोटाज एंगल जरूर कवर करेगी, जरूर, उसमें कोई त्रुटि नहीं हो सकती।
क्योंकि देश की जनता जानना चाहती है कि भाई किसकी सच्चाई क्या है।
करेक्ट। वही नहीं, इस, इस, अ, सबोटाज का इंटरनेशनल लिंकेजेस भी ढूंढने की जरूरत है कि ये तार कहाँ तक जाती है।
राइट। अब देखिए इसमें सरकार और जो जांच एजेंसियां उसमें क्या करती हैं।
क्या कर
एक और मुद्दा मेरे जहन में आ रहा है कि आप खुद एक डेकोरेटेड पर्सन रहे हैं। जब उनकी मौत हुई तो एक समुदाय विशेष की तरफ से, कुछ पार्टी विशेष की तरफ से, जिसमें कांग्रेस पार्टी के भी लोग थे, कुछ आम आदमी पार्टी के भी लोग थे, इन लोगों ने जश्न मनाना शुरू कर दिया। ये एज ए सोल्जर क्या लगता है कि जब इस तरह के लोगों को आप देखते हैं सोशल मीडिया पे इस तरह से जश्न मनाते हुए, तो
मुझे दुख होता है, मुझे इन लोगों से घृणा होता है और मुझे देश के बारे में चिंता होती है। ये तीनों बिंदु सही है। जब पूरा देश गम के सागर में डूबा हुआ है, ये कौन लोग हैं? मैं कोट करता हूँ, एक पाशा करके है तो उस लिख वो ट्वीट करता है, इट वाज गुड न्यूज़, अच्छी खबर है। एक कश्मीरी बोलता है, एक पापी मर गया, वो हमारा डीएनए बदलने गया था, अपना डीएनए उसका टेस्ट किया तब उसके बॉडी को आइडेंटिफाई किया गया। ये कश्मीरी मुस्लिम बोलता है।
इस बेवकूफ़ को मालूम नहीं कि जनरल साहब जिंदा थे जिस वक्त ये हादसा हुआ।
एकदम एकदम। फिर आप यदि देखिए सोशल मीडिया पे तो करीब पचास साठ मुसलमानों ने ट्वीट किया है कि ये बहुत खुश हैं। जिस देश में लोग, तुमको जनरल रावत ने तुम्हारा क्या बुरा किया, तुमको क्यों क्या किया तुम्हारे साथ, तुम इतना नाखुश हो? मैं बताता हूं इनके नाखुश होने का क्या कारण है। इनका नाखुश होने का कारण है कि कुछ मुसलमान यहाँ गज़वाए हिंद की सोच लेके यहाँ बैठे हैं। उस सफ़र में ये समझते हैं कि जनरल रावत और एनएसए एक बहुत बड़े चुनौती के रूप में उभर के आ रहे हैं, इसीलिए जनरल रावत को हटाओ। क्योंकि ग्राउंड पे तो देखिए सेना ही काम करती है ना, और सेना तो टॉप कमांडर टॉप बॉस के हुक्म से चलती है।
राइट।
सेना का फंक्शन बहुत क्लियर है।
लेकिन हमने ये भी देखा कि दो इस तरह के आर्मी ऑफिसर्स ने भी,
हाँ मैं बताता हूँ, एक लेफ्टिनेंट कर्नल अनिल अनिल दुहून है, उन्होंने ट्वीट किया छः बज के चौवालीस मिनट पे आठ दिसंबर को, कर्मा ऑलवेज हिट्स बैक। दूसरा कर्नल बलजीत बख्शी हैं, वो एक बज के पचास मिनट पे आठ दिसंबर को ट्वीट करते हैं, karma has its own way of dealing with people. उसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल पनाग, जो नॉर्दर्न आर्मी कमांडर थे, बाद में उनको सरकार ने उनकी कुछ कमजोरी पकड़ी होगी, सेंट्रल कमांड में शिफ्ट किया, वो दो बज के बावन मिनट पे लिखते हैं R I G R I P rest in peace general Bipin Rawat. जबकि इंडियन एयरफोर्स छः बज के छः बज के तीन मिनट पे अनाउंस करता है कि general Rawat is no more,
छः बजे घोषणा, और इनफैक्ट जो अब जो खबर आ रही है कि जिस समय उन्होंने ये ट्वीट किया उस समय जनरल रावत जिंदा थे।
जिंदा थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब पूरा देश रो रहा है, यूथ आप देखिए अभी जो उनका पास शरीर जा रहा था, बड़ा दौड़, यूथ दौड़ रहे थे, भारत माता की जय, यूथ भारत माता की जय कर रहे हैं।
दौड़ रहे थे लोग,
यहाँ इस देश में लोग यहाँ खाते हैं और भारत माता की जय और वंदे मातरम में इनको कष्ट होता है, नहीं बोलना चाहते ये।
लेकिन ये आर्मी वालों का क्या इलाज है? ये इस तरह के जो रिटायर्ड लोग, ये कहाँ से इनको, इनकी ट्रेनिंग में क्या गड़बड़ी रह गई?
देखो आ, मैं कहना चाहता हूँ कि हमको, मेरा अपना, मेरी अपनी सोच है, section 124 A Indian Penal Code sedition को पूर्ण रूप से परिभाषित करने की जरूरत है। और ये तो अभी तो ये तो पूरा एविडेंस है, ये ट्वीट तो है अवेलेबल, प्रॉपर एविडेंस है, इसके अलावा आपको चाहिए नहीं।
ये तो प्रॉपर एविडेंस है, ये
आप एक फास्ट ट्रैक कोर्ट की गठन कीजिए, सरकार करे, जितने राजद्रोह, अब महबूबा हो या फारूक अब्दुल्ला, जो भी राजद्रोह का स्टेटमेंट देता है, आप फास्ट ट्रैक कोर्ट के तहत उसको ट्राई कीजिए, इकतीसवां दिन फैसला सुनाइए, और वो फैसला जो फास्ट ट्रैक कोर्ट होगा can not be challenge anywhere. आप ये कानून बनाइए कि चैलेंज नहीं हो सकता, वो फाइनल जजमेंट है। आप उसको कैपिटल पनिशमेंट दीजिए, या देश से बाहर उठा के फेंकिए, या अंडमान में इतने जेल पड़े, इतने आइलैंड्स हैं, एक आइलैंड को जेल में कन्वर्ट कर दीजिए, वहां इनको जाके रखिए। यदि जब तक ये नहीं होगा, देखिए, यदि जेएनयू में हिंदुस्तान तेरे टुकड़े टुकड़े होंगे नारा लगता है और उसको कन्हैया जाके फिर बेगूसराय से एमपी के लिए चुनाव लड़ता है, तो सब लोग जानते हैं कुछ नहीं होगा इस देश में, जो मर्जी करो।
चुनाव लड़ता है,
ऐसे ऐसे लोगों को सह मिलता है, उनका साहस बढ़ता है कि हिंदुस्तान हुकूमत कुछ नहीं करेगी, इसलिए जो मर्जी करो। ये जो मर्जी करो नहीं चलेगा। हाथ ममोड़ के इनको फास्ट ट्रैक कानूनी तरीके से इनको बांधना पड़ेगा, यदि हम चाहते हैं कि भारत माँ सुरक्षित रहे। नहीं तो ये जो सांप हैं जो बिल से निकलते हैं, डसते हैं और फिर बिल में घुस जाते हैं, ये बहुत खतरनाक है देश के लिए। एक और लास्ट में बात मैं कहना चाहता हूँ कि General Rawat के मृत्यु से हम लोग को सेना में सिखाया जाता है कि हर एक इंसिडेंट से लेसन लर्न क्या है। हर एक एक्सरसाइज करते हैं हम लोग, division level, corps level, command level पे एक्सरसाइज होता है, आर्मी लेवल पे। और ऑपरेशन ब्रास्टैक्स हुआ था,
तो ये General Rawat की मौत से सेना ने क्या सीख लिया?
वही मैं बताता हूँ क्या सीखा। पहला, सेना उस देश और देशवासियों सबको बताता हूँ क्या सीखना चाहिए कि सिक्योरिटी, सुरक्षा एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है। सुरक्षा के साथ आप थोड़ी सी भूल किए तो बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। ये मी सेवनटीन का काफ़ी जगह क्रैश हुआ है। क्या ऐसा नहीं एसओपी होना चाहिए कि जो मी सेवनटीन है वो दो साल से विंटेज का पुराना वीवीआईपी स्क्वाड में नहीं रह सकता है?
क्या ऐसा नहीं होना चाहिए कि जिस फ्लाइट में वीवीआईपी ने ट्रैवल करना है मिनिमम दो से तीन लाइनअप रहे और वीवीआईपी लास्ट में डिसाइड करे कि मुझे इसमें जाना है,
किसमें जाना है,
ताकि यदि कोई फ्यूल में गड़बड़ी करना चाहे या टेक्निकल फेलियर का साजिश करना चाहे तो उसको पता नहीं किसमें बैठेगा वो। दो बात। तीसरा दे तीसरी बात कि हमको अब एक एक तरीका ढूंढना पड़ेगा कि भारत माता को देशद्रोहियों से कैसे मुक्त किया जाए।
मुक्त किया जाए,
देशद्रोही मुक्त भारत एक अभियान उठाना पड़ेगा, उसमें आप लोग का भी योगदान आप लोग को करना पड़ेगा। एक और बिंदु, ये मान के चलिए कि जो लोग खतरा पैदा करने की क्षमता रखते हैं, चाहे वो चीन हो चाहे पाकिस्तान हो, चीन और पाकिस्तान के द्वारा जय हिंदुस्तान के अंदर बैठे जयचंदों के साथ साजिश की जाएगी,
उसको पकड़ना जरूरी है,
उसको पकड़ना है। कवच कुंडल कैसे दिया जाए अपने वीवीआईपी को? मोदी जी भी मी सेवनटीन में ट्रैवल करते हैं, रक्षा मंत्री जी भी ट्रैवल करते हैं। तो यदि साइबर अटैक के द्वारा यदि General Rawat को टारगेट किया जा सकता है तो हमारे प्रधानमंत्री जी को भी टारगेट किया जा सकता है, रक्षा मंत्री जी को भी, किसी को भी टारगेट किया जा सकता है।
किसी को भी किया जा सकता है।
तो ये तो बहुत ही भयंकर स्थिति है। तो एक और बिंदु, एक और लेसन लर्न है कि यदि साइबर अटैक हमारे हेलीकॉप्टर के नेविगेशन कमांड कंट्रोल सिस्टम को इनर्ट कर सकता है, पैसिव कर सकता है, विफल कर सकता है, तो क्या ऐसा सिस्टम हम नहीं डेवलप कर सकते कि साइबर अटैक से हम फुल प्रूफ हों? हमारा सिस्टम सब जो हेलीकॉप्टर के अंदर हो वो फुल प्रूफ हो, वो इंडिजिनस होना चाहिए और डीआरडीओ कर सकता है। फिर मैं कहना चाहता हूं कि यदि इस तरह हम करें, अब फिर हमारा इंटेलिजेंस सोर्सेज को और ज़्यादा एक्टिवेट करने की, आईबी को एक्टिवेट होने की ज़रूरत है कि जो जो लोग सेना में सेंसिटिव जगह पे हैं, जैसे वीवीआईपी स्क्वाड में हैं, नौकरी कर रहे हैं, उनका 24/7 उनका वे ऑफ लाइफ, वो कैसे जीने का तरीका है, कहीं लैविश तो नहीं रह रहे हैं, उनका पूरा मोबाइल कम्युनिकेशन सब मॉनिटर करने की ज़रूरत है।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतनी सारी जानकारियाँ दी, ये डिटेल भी में सब कुछ बताया और ख़ास करके वो तमाम अलग-अलग थ्योरीज जो इस हादसे के कारण हो सकते हैं उसके बारे में बताया। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आपको ये वीडियो कैसा लगा इस पे आप कमेंट करें, हमारे वीडियोस को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।